नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे Two Kind Of Charges के बारे में, यानी कि जो चार्जेस होते हैं, पहले हमने डिस्कस किया है वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है। तो दो तरह के चार्ज कौन से होते हैं वो हम जानेंगे, यानी कि दो प्रकार के चार्जेस के बारे में बात करेंगे। तो ये जो दो प्रकार के चार्जेस हैं या चार्जेस के टाइप की बात करें, ये कई सालों के एफर्ट के बाद हमें पता लगा था कि ये दो तरह के चार्ज होते हैं। कई तरह के एक्सपेरिमेंट किए गए, उनको ऑब्जर्व किया गया, तब ये हमें पता चला। तो उन्हीं एक्सपेरिमेंट्स का एक ओवरव्यू लेंगे, उनको देखेंगे कि वो किस तरह से किए गए और किस तरह से हमें ऑब्जर्वेशंस मिले। तो इसके अंदर हम ले लेते हैं एक सिल्क क्लोथ ले लेते हैं और एक ग्लास रोड ले लेते हैं। तो यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है, जो सिल्क क्लोथ है हमने थोड़ा सा ये लाइट ब्लू कलर में लिया है, तो यहाँ पर ये सिल्क क्लोथ है। और यहाँ पर ये जो हमने रोड ली है ग्लास रोड, ये हमने हल्के ग्रीन कलर के अंदर ली है। तो ये है यहाँ पर ग्लास रोड। ये कलर आपको ध्यान रखना है क्योंकि एक इसी तरह की रोड हम दूसरे भी यूज करेंगे। तो सिल्क क्लोथ के ऊपर जब ग्लास रोड को रब किया जाता है, मान लीजिए आपने इस ग्लास रोड को सिल्क क्लोथ के ऊपर रब किया, तो यहाँ पर इनके ऊपर चार्ज आ जाता है। ग्लास रोड के ऊपर एक चार्ज आ जाता है और उसके अपोजिट चार्ज जो है सिल्क क्लोथ के ऊपर आ जाता है। तो ये भी हम डिस्कस करेंगे ये कैसे पता चला। तो अभी हम समझ लेते हैं कि जैसे ही ग्लास रोड को सिल्क क्लोथ के साथ रब किया गया, यहाँ पर चार्ज आ गया, ग्लास रोड के ऊपर कुछ चार्ज आ गया। अब हमने क्या किया, एक जगह पर हमने एक और ग्लास रोड को इस तरह से हैंग किया हुआ है और इस ग्लास रोड को जो हमने सिल्क क्लोथ से रब की है और दूसरी हमने एक और ग्लास रोड को रब करके इसको भी रब किया हुआ है सिल्क क्लोथ से, यहाँ पर हैंग की हुई है। तो जब इस ग्लास रोड को इसके पास लेकर जाया जाता है तो ये जो ग्लास रोड है ये रिपेल होना स्टार्ट कर देती है। देखिए इससे दूर जाना स्टार्ट कर देती है, तो यानी कि यहाँ पर रिपल्शन मिला। तो यहाँ पर एक तरह से हमें पता चला कि यहाँ पर एक ही तरह के इनके ऊपर चार्ज होते हैं, तो यहाँ पर रिपल्सन इसको मिला। अब इसी तरह से हमने एक जगह पर सिल्क क्लोथ को इस तरह से हैंग किया, तो यहाँ पर ये क्या है, सिल्क क्लोथ है। और जब सिल्क क्लोथ को इसके पास ले जाया गया, अब ये भी इसी तरह का सिल्क क्लोथ था जो कि इसके ऊपर इस ग्लास रोड को रब किया गया था और इस ग्लास रोड को इस सिल्क क्लोथ के ऊपर रब किया गया था, रब किया गया था, तो दोनों के ऊपर चार्ज था। तो इस क्लोथ को, सिल्क क्लोथ को इसके पास ले जाया गया, तो ये भी यहाँ पर भी रिपल्शन देखने को मिला, यानी कि यहाँ पर भी रिपल्शन देखने को मिला। तो ये आप समझ गए होंगे इस एक्सपेरिमेंट के अंदर हमें क्या मिला, यहाँ पर भी हमें रिपल्शन मिला और यहाँ पर भी हमें रिपल्शन मिला, दोनों के अंदर। चाहे ग्लास रोड को ग्लास रोड के पास आप लेके गए हों, चाहे सिल्क क्लोथ को सिल्क क्लोथ के पास लेकर गए हों। तो पहला तो एक्सपेरिमेंट यहाँ पर हो जाता है कि आपस में रिपेल कर रहे हैं।
अब क्या किया गया, एक कैट फर लिया गया और उसके ऊपर एक एबोनाइट या फिर एम्बर रोड जो होती है उसको रब किया गया। तो यहाँ पर हमने ये दोनों कलर अलग लिए हैं। तो यहाँ पर जो है ये कैट्स का फर है, यानी कि आप इसको लिख लीजिए ये कैट का फर है। और यहाँ पर ये जो रोड है एम्बर रोड लिख लीजिए, ये एबोनाइट रोड आप इसको लिख लीजिए। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि ये एबोनाइट रोड है। अब इस एबोनाइट रोड को इस कैट फर के ऊपर जब रब किया गया, तो जैसे कि हमने ग्लास रोड को सिल्क क्लोथ के ऊपर रब किया था, इसी तरह से इस एबोनाइट रोड को इस कैट फर के ऊपर रब किया गया। और एक जगह पर इस तरह से ही हमने हैंग करके दूसरी रोड को रखा जिसको कैट फर के साथ पहले ही रब हम कर चुके हैं। तो जब इस एबोनाइट रोड को इसके पास ले जाया गया तो हमें यहाँ पर भी रिपल्शन मिली, यानी कि यहाँ पर भी रिपल्शन मिली। और इसी तरह से जब ये रोड जो है इसके पास कैट फर को ले जाया गया तो यहाँ पर हमें अट्रैक्शन मिली। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जब रोड को दोनों रोड्स को आसपास ले जाया गया तो यहाँ पर तो हमें मिली रिपल्शन, तो यहाँ पर हमें मिलती है रिपल्शन। और यहाँ पर कैट फर के साथ इस एबोनाइट रोड की हमें मिलती है अट्रैक्शन, तो यहाँ पर अट्रैक्शन मिली। तो यानी कि यहाँ पर हमें पता चला कि लगभग सेम चार्ज होंगे क्योंकि रिपेल करते हैं, और यहाँ पर जो है ऑपोजिट चार्ज होंगे क्योंकि अट्रैक्ट करते हैं। तो एक एक्सपेरिमेंट ये भी किया गया। उसके बाद एक और एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं। कैट फर को लिया गया और एबोनाइट रोड को लिया गया। एबोनाइट रोड को उसके ऊपर रब किया गया और एक हमने ली ग्लास रोड जो कि सिल्क क्लोथ से पहले ही हम रब कर चुके हैं। ये जो लाइट ग्रीन कलर है, हमने पहले भी बात की थी, ये किसका है, ग्लास रोड का है। और ये एबोनाइट रोड है, ये कैट फर है। तो जब इस एबोनाइट रोड को इस पे रब करने के बाद इस ग्लास रोड के पास ले जाया गया तो यहाँ पर हमें मिली अट्रैक्शन। तो इन दोनों के बीच में, यानी कि ये जो एबोनाइट रोड है और जो ग्लास रोड है, इन दोनों के बीच में हमें यहाँ पर क्या मिली, अट्रैक्शन मिली। और इसी तरह से दूसरी जगह भी हमने इसी ग्लास रोड को रखा रब करके सिल्क क्लोथ से, और फिर इस कैट फर को इसके पास लेकर गए, तो यहाँ पर हमें क्या मिली, रिपल्शन मिली। तो यहाँ पर क्या मिली, रिपल्शन। ये सारे एक्सपेरिमेंट जो हैं आपको ध्यान रखने हैं कि ग्लास रोड को जब एबोनाइट रोड के पास ले जाया गया तो यहाँ पर अट्रैक्शन मिली, ग्लास रोड को ग्लास रोड के पास ले जाया जाता है तो रिपल्शन मिलती है, और यहाँ पर कैट फर को जब ग्लास रोड के पास ले जाया गया यहाँ पर भी रिपल्शन मिली, यानी कि यहाँ पर लाइक चार्ज होंगे कैट फर पे और जो हमारी रोड है ग्लास की, जब सिल्क क्लोथ से उसको रब करते हैं। तो इस तरह के एक्सपेरिमेंट किए गए। उसके बाद और कुछ एक्सपेरिमेंट किए गए। ये हमने लिया सिल्क क्लोथ और ये ली ग्लास रोड, ये कलर ध्यान रखने हैं, और इस ग्लास रोड को इसके ऊपर रब किया गया और दो पिथ बॉल ले गई। ये जो बॉल्स हैं ये पिथ बॉल हैं। पिथ बॉल कौन सी होती हैं, स्पॉन्जी टाइप, बहुत ही हल्की लाइट वेट बॉल्स होती हैं।
तो एकदम से चार्ज को गेन कर लेती हैं जैसे ही इनके साथ कोई भी चार्ज बॉडी कांटेक्ट करती है। तो जैसे यहाँ ग्लास रोड है और यहाँ पे ये क्या है, सिल्क क्लोथ है और ये ग्लास रोड है। अब इस ग्लास रोड को जब इसके पास ले जाया गया तो इन दोनों के ऊपर चार्ज आ गया, दोनों के ऊपर चार्ज आ गया तो एकदम से ये रिपेल करेंगी। क्यों? क्योंकि इनके ऊपर सेम चार्ज आ गया है तो एक दूसरे को एकदम से रिपेल कर देंगे। दूसरा, कैटफर लिया गया और एबोनाइट रोड ली गई। एबोनाइट रोड को इसके ऊपर रब किया गया और इसी तरह से इसको जो है इसके पास ले जाया गया इन दो पिथ बॉल के पास, तो फिर से इन्होंने रिपल्शन को दिखाया। यानी कि चाहे तो आप ग्लास रोड को इसके पास लेकर गए इन पिथ बॉल्स के पास, इन्होंने रिपल्शन दिखाया, चाहे आप एबोनाइट रोड को लेके गए तब भी इन्होंने रिपल्शन दिखाया। अब एक और एक्सपेरिमेंट किया गया। अब जो सिल्क क्लोथ के ऊपर जब ग्लास रोड को रब किया गया और इन दो पिथ बॉल को हमने थोड़ी दूरी पर लटकाया इस तरह से और इस रोड को इसके पास ले जाया गया, इसी तरह से कैटफर के ऊपर एबोनाइट रोड को रब किया गया और इस रोड को ले जाया गया दूसरी पिथ बॉल के पास यहाँ पर। तो जैसे ही इन्होंने चार्ज गेन किए तो यहाँ पर अट्रैक्शन इन्होंने दिखाई, यानी कि एक दूसरे की तरफ ये खींचते चले गए। अब देखिए इन सभी चीजों से हमें क्या पता चलता है, इन सभी चीजों से, जैसे कि ग्लास रोड है, सिल्क क्लोथ है, जब हम रब करते हैं इन दोनों को तो यहाँ पर कुछ चार्ज आता है ग्लास रोड के ऊपर। बाय कन्वेंशन अगर हम बात करें, जो अमेरिकन साइंटिस्ट थे बेंजामिन फ्रैंकलिन, उन्होंने बताया कि दो तरह के जो चार्ज होते हैं वो पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं, और जो ग्लास रोड के ऊपर चार्ज आता है वो पॉजिटिव आता है और जो सिल्क क्लोथ के ऊपर चार्ज आता है वो नेगेटिव आता है। तो एक तो ये बताया गया कि जो चार्ज है ग्लास रोड के ऊपर वो पॉजिटिव होगा, सिल्क क्लोथ के ऊपर ये नेगेटिव होगा। इसी तरह से कैट फर के ऊपर जब हम एबोनाइट रोड को रब करते हैं तो यहाँ पर भी दो डिफरेंट तरह के चार्ज हमारे पास आते हैं। अब यहाँ पर जो कैट फर है इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है और जो हमारी एबोनाइट रोड होती है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है। तो यहाँ से ये पता लगाया गया, क्यों? क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और पॉजिटिव और पॉजिटिव एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो अब कोई भी चार्ज आप ले सकते हैं, उनकी रिपल्शन को समझ सकते हैं जो भी हमने एक्सपेरिमेंट किए, और उनकी अट्रैक्शन को समझ सकते हैं। तो एक तो ये पता लगाया गया कि दो तरह के चार्ज होते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। दूसरा, जो लाइक चार्जेस होते हैं, जो लाइक चार्जेस होंगे वो क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, और जो अनलाइक चार्जेस होते हैं वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो ये भी एक्सपेरिमेंट से पता चला कि लाइक चार्ज रिपेल करेंगे और अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट करेंगे।
अब एक और इसके अंदर चीज पता लगाई गई कि जो हमारी पिथ बॉल है उनके ऊपर चार्ज किस तरह से जाता है, जब पिथ बॉल को कांटेक्ट किया जाता है, यानी कि उनसे सिर्फ कांटेक्ट करना है, उनके ऊपर चार्ज चला जाता है। दूसरा, इनके ऊपर चार्ज किस तरह से आता है, ग्लास रोड या सिल्क रोड जो क्लोथ है या फिर एबोनाइट रोड या फिर कैटफर से, जब इनको रब किया जाता है, यानी कि दो इंसुलेटिंग बॉडी को रब करने से फ्रिक्शन के कारण इनके ऊपर चार्ज आता है। और इसके अंदर ये चार्ज जो होता है इक्वल एंड अपोजिट होता है, यानी कि इसके ऊपर जितना चार्ज होगा वो भी जो है इसके ऊपर भी उतना ही चार्ज होगा, लेकिन वो अपोजिट चार्ज होगा। अब ये एक दूसरे को न्यूट्रल भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपने चार्ज कर दिया, इसको दोबारा से यहाँ पर लेकर आए तो ये जो आपस में न्यूट्रल कर देंगे एक दूसरे को, यानी कि इनके ऊपर चार्ज नहीं रहेगा। और यहाँ पर एक और चीज हमें देखनी है, जितना हिस्सा आप रब करते हैं, जैसे ग्लास रोड का मान लीजिए आपने इतना हिस्सा रब किया बस, तो उसी के ऊपर जो है चार्ज आएगा। ये जो चार्ज है सारी जगह नहीं फैलेगा क्योंकि ये स्टेटिक चार्ज होता है, ये अपने आप नहीं फैलता, रेस्ट पर रहता है, क्योंकि ये कंडक्टर थोड़ी है, ये इंसुलेटर है। तो यहाँ पर ये चार्ज फैलता नहीं है, इसको स्टेटिक चार्ज बोलते हैं। और ये जो चार्ज की डिफरेंशिएशन यहाँ पर होती है, यानी कि डिफरेंशिएट होते हैं ये दो चार्ज पॉजिटिव और नेगेटिव के अंदर, इसको हम बोलते हैं पोलैरिटी। पोलैरिटी ऑफ चार्जेस आप इसको बोलते हैं। तो यानी कि ये सारी टर्म है, पोलैरिटी, स्टेटिक चार्ज क्या होता है, रबिंग करने से चार्ज जो आता है, इक्वल और अपोजिट आता है, ये सारी चीजें जो है इन एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू पता की गई, पता लगाई गई। और इस तरह से हमें पता चला कि दो तरह के चार्ज होते हैं, एक पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव होता है, जो आपस में तो अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करता है, नेगेटिव नेगेटिव को रिपेल करता है, यानी कि लाइक चार्ज रिपेल करते हैं, अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट करते हैं। तो ये थे हमारे दो काइंड ऑफ चार्ज, यानी कि Two Kind Of Charges जो हमने बात की। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।